आज का वीकेंड का वार एपिसोड देखने के बाद फुक्रा इंसान का परिवार खुशी से जूम उटा क्योंकि सलमान का साथ अभी शेक मलहान को जो मिल गया वेल जैसे कि हम लगातार देखने हैं कि शो में फुक्रा इंसान को बहुत ज़दा टारिगेट किया गया जब भी उसने कुछ कहा तो लोगों ने बहुत बुरी तरीके से लिया कि लड़कियों की इज़द नहीं करता है अपने माबाप के साथ भी ऐसे करता होगा अब ब्रिंगिंग पर सवार उटा परवरिश पर उसकी बाते हो रही है तो कही ना कही सल्मान ने इन सारी चीज़ों को नोट किया है क्योंकि फुक्रा इंसान अभी शेक मलान शो में आए है ना कि उनके परिवार वाले आए तो किसी को हक नहीं बनता है किसी के परिवार को घसीटने का अब यहां पर फलक नाज जो की अफकॉस उनका जो एक दोगला पंता सल्मान खान ने उनको दिखाया क्योंकि अगर वही चीज़ अभी नाज करेंगे तो वही चीज़ अगर फुक्रा करेगा तो आप उसकी अब उन्होंने कही बरी चीज़ किए पूझा की किल नहीं लगी क्योंकि कहीं नहीं देखिये होता है क्लास नहीं लगाई जाती है लेकि चलो यह अच्छा है कि indirectly सल्मान ने लोगों तक के यह बात तो पहुचा दी कि इस घर में जो इंसान गेम के लिए आया है उसके बारे में बोलो अच्छा बोलो बुरा बोलो लेकिन आप किसी के परिवार के बारे में नहीं बोल सकते हैं यहां पर अभी शेक मलान की बहन काफी खुश हैं उन्होंने एपिसोड देखने के बाद एक ट्वीट किया ट्वीट में लिखा है कि वन अफ दो बेस्ट वीकेंड का वार एपिसोड अभी शेक मलान वस टेरी आइड एंड डेफिनिटली पिंच्ड ही जालों सर्वाइवर ए अब लगादर कोई टार्गेट कर रहे हो तो कोई भी परिवार के लिए नहीं सहेगा अभी शेक के भाई का भी ट्वीट आया उन्होंने ट्रिगर इंसान ने ट्वीट किया कि जी जी सल्लू भाई ने रख रख के लिए जी हां तो कई न कई परिवार काफी खुश है और ज उससे फुकरा इंसान का भी एक कॉन्फिडेंट थोड़ा और भी जादा बूस्ट हुआ है क्योंकि उबंदा सही चल रहा था लेकिन फिर भी लोगों का क्या है ना कि लोग लगातार उसको पिंच कर रहे थे परेशान कर रहे थे कही ना कई उसको गिराने की कोशिस कर रहे